मार्किट के पाव खाएं आपने, सूपर सॉफ्ट लगते न आप, नई नई उससे भी सूपर सॉफ्ट और उसमें क्या ऐसा डाला जाता है जिसकी वज़े से सूपर सॉफ्ट होते हैं, वोग बताऊंगा तो चलिए, सूपर सॉफ्ट रूवी की तरह है, गलत बोल दिया, रूवी से भी ज़़ा सॉफ्ट पाव गनाते हैं कैसे में स्वाद के मित्रों, मैं शैबूपी आपका स्वागत करता हूँ अपनी ओन्स केचन में तो सबसे पहला जो काम होगा, वो है हमारा मैदे को छानना अब इसमें कोई गंदगी तो है नहीं कि छानना है हम छानते क्यों हैं, इसकी इंप्योर्टीज को निकालने के लिए कि इसका एक एक दाना अलग लग हो जाए तो मैंने यहां पे टोटल 500 ग्राम मैदा लिया है सबसे पहले हम डालते हैं इसमें नमक, तो यहां पे नमक है 10 ग्राम इसको भी स्टेन कर लेते हैं, हर चीज को स्टेन करनी है उसके बाद चीनी डालेंगे, यह 30 ग्राम चीनी है ब्रेकफास्स सुकर जिसको कहते हैं और यह है गुलिटन पाउडर, गुलिटन पाउडर का काम क्या होता है यह पूरे डो को ब्रेड को भांद के रखता है, बाइंडिंग देता है कभी-कभी आपने देखो का बड़े-बड़े से छेद हो जाते हैं ब्रेड के बीच में तो वो उनी से बचाता है यह तो यह हमने डाला 10 ग्राम और यह जो चीज है यह कभी भी आपको लोकल बेगरी के अंदर नहीं डालेंगे अब यह क्या चीज है यह है ब्रेड इंप्रूवर इससे ब्रेड हमारी अच्छी बनती है शाइन आती है और ब्रेड खराब नहीं होती है आप चाहें तो इसको इसके भी कर सकते हैं जरूर नहीं डालना लेकिन अगर है तो जरूर डाले इसका chemical name है Acrobic Acid लेकिन जो local bakery होती है उसमें यह नहीं डालते हैं वहाँ पर क्या करते हैं वहाँ जो local chemicals होते हैं उसका इस्तमाल किया जाता है ड्राइ जीजों को पानी mix करने से पहले mix किया जाता है आपस में जिससे की सभी चीजें आपस में mix हो जाएं यह है instant dry yeast ड्राइ इस नहीं है instant dry yeast है इस तरह का आपको इसाई ब्राइंड ले लेकिन टावर का ब्राइंड का अच्छा रहता है और आप 10 से 12 ग्राम इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं अब इसमें क्या करना है इसमें सीधे ही पानी डालते हैं आपने नहीं करते हैं यह जाएं अच्छी तरह से तो यह दे बागी इसको अछी तरह समय सीधे है इसमेल इसमाल चाहिए अब यह सारा ईस्ट जाए गा इस फ्लार के इंदर जो चिपका हो आप गो इसको भी हाथ वादेश। निकाल रो अब डालेंगे इसके इनदर पानी पानी ल तो जैसे ही सारा डो एक तरफ बंद गया उसी टाइम आपको डालना है तेल किता डलेगा यहां पर 25-30 ग्राम के बीच में और अगर आपके पास में डो मशीन है तो काम आपका जल्दी हो जाएगा इतनी मेहनत नहीं लगेगी तो इसको डू को अच्छी तरह से नीट करना है कम से कम तीन से चाइव मिट। और आपके आपके हातों में बार-बार चिपक रहा है तो यहां पर हातों में हल्का सा ओल लगाएगे जमेते लेंगे इसको समेट लेंगे तरह सारा इसी तरह से इतना धिला डौ लगता है जखिए अब इसको साइड में कर देते है यहां पे हलक सा तेल उपर से और लगा देंगे हम इससे उपर से पपड़ी नहीं आईगी, इसके ऊपर ड्राइनस नहीं आईगी और 5-10 मिनिट का स्कुरेज देंगे 10 मिनिट, इससे ज़्यादा नहीं यहां पर एक मोल्ड मैंने ले लिया है इस पर ग्रीजिंग कर लेंगे हम मोल्ड मैंने यहां यहां पर गोल लिया है अगर आपके पास में स्कोाइर है तो स्कोाइर का भी समाल कर सकते हैं अच्छी तरह से करनी है, वरना चिपके रह जाएंगे इसमें, तो यहां पर पांस से दस मिनिट हुआ है, उससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं हुआ है, अब इसके बनाएंगे हम पेडे, यह बनाए पेडा, तो इसको इस तरह से मार्बल पे घुमाया जाता है, और अगर हम यहां पर नीचे पैक हो जाना चीए, उपर से बिल्कुल शाइनिंग आनी चीए, और सीधा उठाके यह गया हमारे ट्रे में, तो यहां पर सारे पेडे लग गए है, अब हलका सा ओल लगाएंगे उपर से, थोड़ा सा स्पेस मेने छोड़ दिया है, यह देखिए, लेकिन जैसे جएसे फर्मेंटेशन स्टार्ट हो गया है, तो आपस में चिपकना भी स्टार्ट हो गया 10 पीस इस में आए हैं बाकी पीस मैंने इसके इंद है, अब इसको फर्मेंटेशन के लिए रखना है, सरदी का टाइम है तो लग बग एक शावा गंटा लग जाएगा, और गर और यह सुखेंगे भी नहीं, तो इसको लगभग एक घंटे के लिए हम रख देते हैं, तो यहां पर लगभग एक घंटा हो चुका है, और यह देखिए, यहीं पर सैट हो गया है, और आगर हाथ लगा के देखेंगे ना, हलका सा ऐसे लगा के देखिए इस तरह से, बिल्कु किया जाता है, आप पह पानी लगाते हैं, लेकिन हम तो भाई दूद लगाएंगे, घर पह बन रहा है ना, तो अच्छी तरह से लगाना है इसको, और हां होटल गंधर के दर क्या है, इस्प्रे का इस्पंछी का जिया जता है जो हमारे पाव बच गे थे 20 मिनिट के बाद देखते हैं तो यहां पर लगबग 20 मिनिट हो गए है वाह यह तो बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है यह देगे आप शानदार वाले पाव रेडी हो गए है फटा पट से निकाल लेते हैं जैसे ही हमने ओवन से इनको बहार निकाला उसके बाद में इसके उपर ऑईल लगाना है अच्छी तरह से आप बटर का भी इसमाल कर सकते हैं अगर आप ऑईल या बटर का इसमाल नहीं करेंगे तो यह हाट हो जाएंगे बहुत ज़्यदा इंपोर्टन पार्ट है इस रेसिप अब नीचे से भी कलर देख लेते हैं और यह देखे शांदार वाला करर इसमें आ गया है और अब इसको इस तरह से एक जाली पर रखेंगे इससे इसको हवा लगे इसको नीचे की तरफ से हवा लगेगी तो यह नीचे से गिल्या नहीं होएगा तो यहां पर यह अच्छी आप कमाल देखे आप सबसे पहले इसका कलर देखे जो आपको वाइटनेस दिखाई दे रही है इसकी बिल्कुल क्लीन यह दिखाई दे रही है ब्रेड इंप्रूवर की वज़े से जालिया देखे आप इसकी जालिया आप इसका टेस्स करते हैं यह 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 पूरा द अपने आप अपनी शेप में आ जाएगा इससे ज्यादा सॉफ्ट क्याल होगे जी आप रूई भी शर्म आ जाएगी इसके आगे तो इस ब्रेड को ठंडा होने के बाद जब अच्छी तरह से ठंडी हो जाया तो आप पैक करके रख सकते हैं बाहर भी रख सकते हैं रूम टें हुआ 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 है